Hello students, this is Sonu here and we are talking about gravity dams. So in the previous lecture we have discussed about the failure of earthen dam. So अगर आप पिछले लेक्चर को नहीं देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ सब लोग पिछले लेक्चर को देख लें ताकि आपका कोई भी एग्जामिनेशन में कुछ क्वेश्चन छूट ना सके। सो, हम लोग बात करेंगे सबसे आगे ग्रेविटी Dams के बारे में कि ग्रेविटी डैम क्या होते हैं, उनके बारे में हम लोग सबसे आगे देखेंगे। देखिए कि gravity dam has been defined as a structure which is designed in such a way that its own weight, ये ध्यान रखिएगा कि that its own weight resist external forces. Main बात यहाँ पर है कि उसका जो ओन वेट होता है वो रेजिस्ट करता है एक्सटर्नल फोर्सेस में से, तो इसी चलते इसको हम लोग ग्रेविटी डैम बोलते हैं। तो ग्रेविटी डैम क्या होता है? ग्रेविटी डैम एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि उसका सेल्फ वेट या ओन वेट रेजिस्ट कर सके एक्सटर्नल फोर्स को। तो ग्रेविटी डैम यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए, this type of structure is most durable and solid and requires very little maintenance and such a dam may be constructed of masonry और कंक्रीट। तो देखिए ये जो स्ट्रक्चर होता है ये बहुत ड्यूरेबल होता है, मतलब कि ये बहुत सालों तक चलेगा, या बोल सकते हैं इसका ड्यूरेशन जो होता है, लाइफ टाइम होता है जो ज़्यादा होता है। And solid and require very little maintenance, इसका जो मेंटेनेंस होता है बहुत कम वहाँ पे मेंटेनेंस कॉस्ट हम लोग को लगता है, क्योंकि ये जल्दी ख़राब नहीं होता है जिसके कारण, ठीक है। Such dam may be constructed of masonry और कंक्रीट। ये सब जो डैम है इनको हम लोग मैसोनरी से बना सकते हैं और कंक्रीट स्ट्रक्चर से बना सकते हैं। सो हम लोग सबसे आगे इसके बात करेंगे एडवांटेज के बारे में। तो देखिए इसका एडवांटेज क्या है जो हम लोग सबसे फर्स्टली देखते हैं। तो देखिए ग्रेविटी डैम जो होता है इसका फर्स्टली एडवांटेज क्या है कि more suitable in narrow valley, जो नैरो वैली होता है वहाँ पे ये ज़्यादा सूटेबल होता है। फिर maintenance cost is lower, maintenance cost कम होता है। फिर failure of these dam is not very sudden, इनका जो फेल्यूर होता है ये नहीं कि तुरंत हो जाता है, बहुत मतलब कि कुछ समय के बाद ही होता है, या बोल सकते हैं कि बहुत सालों के बाद होता है। इसका जो जब ये फेल्यूर होने लगेगा डैम तो उसके पहले कुछ सिग्नल मिल जाएगा आपको, साइन कुछ पता चलने लगेगा। जैसे कि ये मानिए कि ये डैम है, ये डैम है तो यहाँ पे इसको जब फेल्यूर होने लगेगा तो धीरे धीरे इसका सरफेस क्या होगा, इरोड होने लगेगा, कुछ यहाँ पे क्रैकिंग आने लगेगा, जिससे आपको पता चल सकता है कि क्या कि अर्थन डैम का फेल ग्रेविटी डैम का फेलुअर हो सकता है। ठीक है, अब देखिए gravity dam may be build to any height. Gravity dam को हम लोग कुछ हाइट पे भी बना सकते हैं, जितना हाइट चाहें उतना हाइट तक बना सकते हैं। Loss of water by seepage in gravity dam is less. Gravity dam में सीपेज लॉस कम होता है। अब इसका डिसएडवांटेज देखिए ग्रेविटी डैम का, तो initial cost of construction of gravity dams is very higher. Initial cost जो होता है फ्रेंड कंस्ट्रक्शन में वो ज़्यादा होता है ग्रेविटी डैम में। फिर आता है बात gravity dams of greater height can be can only be constructed on sound rock foundation. Gravity dam जो होता है अगर ग्रेटर हाइट, अगर ज़्यादा हाइट पे बनाए तो वो साउंड रॉक फाउंडेशन पे बनाना चाहिए। अब require skill labour for construction, जो ग्रेविटी डैम होता है उनमें स्किल लेबर की ज़रूरत पड़ता है कंस्ट्रक्शन करने के लिए। फिर आता है design of gravity dams is very complicated. जो उसका डिजाइन होता है ग्रेविटी डैम का वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो ये हम लोग देखें चार यहाँ पे डिसएडवांटेज, तो आपको नोट करते चलिएगा सभी पॉइंट को अच्छे से, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब इसके आगे हम लोग देखते हैं टिपिकल क्रॉस सेक्शन। जो टिपिकल क्रॉस सेक्शन होता है ग्रेविटी डैम का उसको हम लोग देखते हैं कि कैसा बना हुआ होता है। ये स्ट्रक्चर को हम लोग देखते हैं, अच्छे से समझते हैं। तो देखिए स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार होते हैं कि ये डैम का फर्स्टली स्ट्रक्चर होता है कुछ इस प्रकार, ठीक है। ये स्लोपिंग मेम्ब्रेन होते हैं, ठीक है। तो इनमें जो यहाँ पे स्पिलवे एक दिया हुआ होता है, स्पिलवे गेट्स इनसाइड, स्पिलवे एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो एम डब्ल्यू एल या एच एफ एल बोल सकते हैं। हाई फ्लड लेवल से जब ज़्यादा वाटर होने लगता है तो उसको स्पिलवे गेट्स के द्वारा निकाला जाता है। तो वहाँ पर स्पिलवे दिया हुआ होता है इनसाइड डैम, और उसके बाद में स्लुइस वे होता है। फिर यहाँ पे आता है गैलरी। गैलरी एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है कि जिसके द्वारा हम लोग चेक करते हैं कि डैम में सीपेज लॉस तो नहीं हो रहा है या वहाँ पे ग्रुंटिंग में हेल्प करता है। तो गैलरी को हम लोग अच्छे से समझेंगे। जैसे ड्रेनेज गैलरी एक होता है जो वाटर को ड्रेन करता है, तो यहाँ पे एक गैलरी होता है। फिर यहाँ पे आता है हिल। अब ये फ्री बोर्ड, यहाँ से यहाँ तक फ्री बोर्ड है, एन डब्ल्यू एल मतलब नॉर्मल वाटर लेवल है, यहाँ से मैक्सिमम वाटर लेवल, तो यहाँ से यहाँ तक N W L M W L के बीच का जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं फ्री बोर्ड। अब स्लुइस भी हम लोग देख लिए। अब इसके बाद एक बच गया टोए। टोए मतलब क्या कि ये टोए पार्ट जो होता है ये ड्रेनेज के लिए उपयोग किया जाता है, टोए ड्रेन जिसको बोलते हैं। तो ये मिनिमम यहाँ पे हम आपको क्रॉस सेक्शन दिखाने की कोशिश किए हैं, typical cross section of gravity dam. अब इसके आगे देखिए कि इसका जो साइज के अनुसार अगर हम लोग देखें कि कितना कितना पार्ट में डिवाइड करके के हम लोग बनाते हैं, तो अगर देखिए कि 56 मीटर विड्थ का अगर हम लोग डैम बना रहे हैं और इसमें जो स्ट्रक्चर है 56 मीटर का यहाँ पे विड्थ और ऊपर में जो इसका है क्रीस्ट जो है सिक्स मीटर, तो यहाँ पे हम लोग को ये पार्ट को लेना होगा फोर मीटर और यहाँ से ये पार्ट जो यहाँ पे स्टेट आएगी वो नाइन मीटर और उसके बाद में नाइन मीटर के बाद में हम लोग को स्लोपिंग मेम्ब्रेन लेना होगा। ये पार्ट का यहाँ पे हाइट होना चाहिए सेवेंटी फाइव मीटर, मतलब अप्रॉक्सीमेटली बोला जाए तो फिफ्टी सिक्स मीटर अगर विड्थ लें तो सेवेंटी फाइव प्लस नाइन यहाँ पे हम लोग को हाइट लेना होगा जो कि एट्टी फोर मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे स्लोप जो होगा ये टू टू थ्री के अप्रॉक्स में लिया जाता है। तो सेम चीज़ बाकी है अप स्ट्रीम फेस स्लेटिंग, ये देखिए अप स्ट्रीम फेस जो है स्लेंटिंग इस प्रकार का ड्रेनेज गैलरी हम आपको वहाँ पे उस फिगर में भी बताएँ कि ये पार्ट ड्रेनेज गैलरी होता है। फिर यहाँ पे स्लेंटिंग फेस होगा, फिर यहाँ पे एक हिल होगा, फिर वर्टिकल फेस, ठीक है। तो इतना चीज़ है, फिगर आप लोग नोट करते चलिएगा। इसके आगे देखिए force acting on gravity dam. अब ग्रेविटी डैम पे कौन कौन सा फोर्स एक्ट होता है इसके बारे में जान लीजिए। इतना ज़्यादा पढ़ना नहीं है लेकिन कुछ ज़्यादा नॉलेज हो तो अच्छा होता है, ठीक है। तो force acting on gravity dam, the various external forces acting acting on gravity dam में भी जितना प्रकार को जो ग्रेविटी डैम पे फोर्स एक्ट होता है उसमें कुछ इस प्रकार डिवाइडेड है। देखिए जैसे सबसे आगे जो वाटर प्रेशर, जैसे अगर डैम स्ट्रक्चर है तो ये वाटर से जो प्रेशर लगेगा उसको वाटर प्रेशर, फिर अपलिफ्ट प्रेशर जो लगता है जो वाटर के कारण होगा अपलिफ्ट प्रेशर जो होता है उसमें, तो वहाँ पे अपलिफ्ट प्रेशर हो गया। फिर आता है pressure due to earthquake force, earthquake force के कारण जो प्रेशर लगेगा डैम पे तो वहाँ पे हम लोग अर्थक्वेक फोर्स उसको बोलेंगे, उसका प्रेशर। तो ये सब फोर्स के बारे में बताया जा रहा है कि कितना प्रकार का फोर्स एक्ट होता है डैम पे। फिर आता है सिल्ट प्रेशर, फिर वेव प्रेशर, फिर आइस प्रेशर, फिर the stabilizing forces is the weight of the dam itself. जो स्टेबलाइजिंग फोर्सेस होता है ये सब प्रेशर को जो स्टेबल करता है उस, उसका वेट, ओन वेट या सेल्फ वेट होता है डैम का। फिर इसके बाद typical force for a gravity dam. अब देखिए टिपिकल फोर्स कैसे कैसे लगता है जो देख लीजिए। सबसे आगे ये टेल वाटर से यहाँ पे फोर्स लगेगा, फिर वेट ऑफ डैम से ये, फिर हील पे यहाँ, हेड ऑफ वाटर पे मतलब यहाँ पे, ठीक है। अपलिफ्ट प्रेशर मतलब ये प्रेशर, ठीक है, अपलिफ्ट प्रेशर यहाँ पे लगता है। तो कुछ इस प्रकार फोर्सेस जो वहाँ पे अप्लाई होते हैं डैम पे, उनका यहाँ पे टिपिकल क्रॉस सेक्शन दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग देखेंगे कि गैलरी क्या होता है। जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे गैलरीज के बारे में, मेनली हम लोग को पढ़ना होता है सिर्फ ड्रेनेज गैलरी, लेकिन ड्रेनेज गैलरी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, अगर गैलरी ही नहीं मालूम रहे तो ड्रेनेज गैलरी समझ में नहीं आएगा। इस चलते हम लोग आगे पढ़ेंगे गैलरीज के बारे में। तो देखिए गैलरीज क्या होता है, galleries are the opening और passage way, passage way left in the dam body. They may be provided parallel or normal to the dam axis at various elevations. The galleries are interconnected by steeply sloping passes और by vertical shaft fitted with lifts. देखिए गैलरीज एक ओपनिंग होता है और पासेज वे होता है जो छोड़ दिया जाता है डैम बॉडी में, किसके कारण कि वहाँ पे आगे में उसको से हम लोग चेक कर सकें बहुत सारे पर्पसेस में, ड्रेनेज में और इंस्पेक्शन कर सकें डैम के बारे में। इस चलते the shape and size of gallery depends on the size of the demand and the function served. जो इसका शेप और साइज डिपेंड करता है कि कितना हम लोग को डिमांड चाहिए, मतलब किस किस चीज़ के लिए हम लोग गैलरीज को छोड़ना चाहते हैं इसके पर, ठीक है। अब देखिए ड्रेनेज गैलरी तो हम आपको फिगर में भी दिखा दिए हैं कि कुछ इस प्रकार देखिए यहाँ पे छोड़ दिया गया है, ये स्ट्रक्चर को हम लोग बोलेंगे ड्रेनेज गैलरी और गैलरी, गैलरी भी इसी प्रकार में, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग देखिए कि gallery through dam body serve in, gallery जो होता है उसको बनाने के पीछे मकसद क्या होता है। सबसे आगे ड्रेनेज, ड्रेनेज पर्पस के लिए मतलब drain water seeping, seeping from dam, जो सीपी सीपेज होता है, वाटर लॉस या सीपेज बोल सकते हैं, तो वहाँ पे सीपेज को ड्रेन करने के लिए डैम बॉडी से हम लोग ड्रेनेज गैलरी का इस्तेमाल करते हैं। फिर आता है इंस्पेक्शन गैलरी। तो इंस्पेक्शन गैलरी या ये सब बोलिए कि ये सब चार प्रकार में हम लोग बात किया जाए तो ये चार प्रकार का हम लोग पर्पस के लिए वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं उस प्रकार के गैलरी का, ठीक है। इंस्पेक्शन हम करने के लिए हम लोग गैलरी का इस्तेमाल करते हैं, मतलब वहाँ पे windows to control dam behaviour, कि डैम के स्ट्रक्चर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इस प्रकार में, ठीक है। फिर grouting purpose, providing a space for movement and for grouting contraction joint, contraction joint के ग्राउटिंग के कारण हम लोग वहाँ पे ड्रेनेज गैलरी या गैलरी का इस्तेमाल करते हैं। फिर आता है कूलिंग। अब देखिए यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट आया है, तो हम लोग ज्वाइंट जब पढ़ेंगे अच्छे से तो उसमें बता देंगे, या कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट आप भी जान रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट मतलब ये फोर्स इधर और ये फोर्स इधर जब काम करता है तो इस फोर्स में हम लोग कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट इसको बोलेंगे। तो कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट के में जब ग्राउटिंग होता है तो उस समय में ग्राउटिंग के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं कि कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट जब होगा तो वहाँ पे क्या-क्या प्रॉब्लम हो रहा है। फिर आता है cooling, provide enough space for carrying pipes during artificial cooling. जब आर्टिफिशियल कूलिंग किया जाता है, जब डैम स्ट्रक्चर मतलब जब बनता है तो 15 से 20 दिन उसके अंदर का जो स्ट्रक्चर होता है मतलब सीमेंट के कारण बहुत ज़्यादा हीट होता है वहाँ पे, तो वहाँ पे उसका आर्टिफिशियल कूलिंग किया जाता है। तो आर्टिफिशियल कूलिंग में, में या बोल सकते हैं कि सीमेंट का जो अपना स्ट्रेंथ गेन करने के लिए वहाँ पे आर्टिफिशियल कूलिंग किया जाता है। तो कूलिंग के चलते हम लोग ड्रेनेज गैलरी, गैलरी का इस्तेमाल करते हैं। फिर जैसा देखिए ड्रेनेज गैलरी क्या होता है, तो ड्रेनेज गैलरी यहाँ पे बहुत अच्छे से बताया गया है, आप लोग ध्यान दीजिएगा।
It is a, it is a supplementary of drainage gallery located parallel to the crest at about 2 by third of the base width from the upstream face and extending usually only through the deepest position of the dam. ये एक सप्लीमेंट्री होता है ड्रेनेज गैलरी को, इसका इस, इसका जो लोकेशन होता है टू बाई थर्ड होता है बेस से, बेस विड्थ से, ठीक है, और फ्रॉम अपस्ट्रीम फेस, ये दोनों पार्ट से टू बाई थर्ड विड्थ में होता है। जितना विड्थ है उसके टू बाई थर्ड पार्ट में हम लोग ड्रेनेज गैलरी का बनाते हैं या उसका कंस्ट्रक्शन करते हैं। अब इसके बाद आता है it serves for intercepting seepage from the water face and conducting it away from the downstream face and drilling and draining the downstream portion of the foundation. तो ये देखिए जो सीपेज के कारण जो वाटर आ जाता है अपस्ट्रीम फेस से डैम स्ट्रक्चर में, तो उसको ये गैलरी से ड्रेन कर दिया जाता है बाहर की ओर, और उसको ये हेल्प करता है डाउनस्ट्रीम फेस को इरोड होने से। जैसा कि सीपेज लॉस होगा तो धीरे धीरे डाउनस्ट्रीम फेस क्या हो जाएगा, इरोड हो जाएगा, इसी कारण इसको दिया जाता है। अब इसके बाद जैसा कि हम लोग बोल रहे थे कि ज्वाइंट्स पढ़ना है, ज्वाइंट्स इन ग्रेविटी डैम। तो देखिए ज्वाइंट जो होता है दो प्रकार का सबसे पहले डिवाइड किया जाता है। सबसे आगे कंस्ट्रक्शन ज्वाइंट, फिर आता है कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट। कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट में दो पार्ट, ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल। ट्रांसवर्स जो होता है परपेंडिकुलर टू डैम, और ये होता है along the axis of dam longitudinal, ठीक है। तो इसको हम लोग अच्छे से भी देख लेते हैं कि कंस्ट्रक्शन जॉइंट क्या होते हैं। देखिए कंस्ट्रक्शन जॉइंट्स क्या होते हैं कि these are horizontal joints provided for ease in construction of gravity dam. They also permit systematic, convenient and economical construction of dam. Construction joint एक ऐसा जॉइंट होता है कि जो हॉरिजॉन्टल जॉइंट होते हैं जो छोड़ दिए जाते हैं ग्रेविटी डैम में, और उनमें क्या कि ये परमिट करता है सिस्टमेटिक और convenient and economical construction of the dam. ये इकोनॉमिकल कंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है। The thickness of each layer of concrete shouldn't exceed 1.5 metre. Construction joint में जो थिकनेस होता है कंक्रीट का 1.5 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। The thickness of first layer of concrete above rock foundation shouldn't exceed 7.5 metre. जो रॉक फाउंडेशन दिया जाता है उसके बाद में अगर कंक्रीट लेयर दिया जा रहा है तो 7.5 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फिर आता है कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट क्या होता है कि the joint are contraction joint are provided to avoid cracks due to shrinkage of concrete due to temperature changes. Contraction में तो हम जैसा कि बोल रहे थे कि दो फोर्स से, देखिए कुछ इस प्रकार, करिए डैम स्ट्रक्चर है तो टेम्परेचर के कारण क्या होगा, ये डैम स्ट्रक्चर इधर की ओर आने की कोशिश करेगा, ये स्ट्रक्चर इधर की ओर आने की, मतलब श्रिंकेज होने की कोशिश करेगा। तो श्रिंकेज के कारण हम लोग वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट को देते हैं। तो देखिए कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट दो प्रकार का होता है, ट्रांसवर्स ज्वाइंट और उसके बाद में लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट। ट्रांसवर्स ज्वाइंट देखिए यहाँ पे कि the joint the joints are continuous from up stream to down stream. ये ज्वाइंट अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम फेस तक होता है और ये मतलब कि हम लोग बोल सकते हैं कि परपेंडिकुलर टू डैम स्ट्रक्चर होगा। और लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट मतलब अलोंग the width बोल सकते हैं या along the axis of the dam बोल सकते हैं। अब यहाँ पे इसको फिगर भी आप लोग हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं यहाँ पे कि कुछ इस प्रकार देखिए फिगर होते हैं। यहाँ पे देखिए कि ये जो ज्वाइंट यहाँ पे दिया गया है, ये वाला ट्रांसवर्स ज्वाइंट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे था, ठीक है, ये पॉइंट में ट्रांसवर्स ज्वाइंट यहाँ पे है, मतलब ये perpendicular to the axis of dam इस प्रकार में, और लॉन्गिट्यूडनल में मतलब इस प्रकार में, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट का दोनों प्रकार को। इसके आगे हम लोग इसके आगे बात आता है फ्रेंड लो ग्रा लो ग्रेविटी डैम और हाई ग्रेविटी डैम, दो प्रकार का डैम डिवाइड हुआ था, उसको हम लोग देखेंगे। सबसे आगे लो ग्रेविटी डैम, ज़्यादातर हम लोग इसको ज़्यादा नहीं पढ़ना होता है, मेनली ये चीज़ को सिर्फ ध्यान रखिएगा, बाकी सब आपको याद हो जाएगा कि एच मैक्स, ये देखिए ये फार्मूला यहाँ पे दिया हुआ है, H max equal to W into E E six E F होगा, ई एफ प्लस वन। तो इसको ध्यान रखिएगा बस, इसके बाद में आपको पूरा अच्छे से समझ में।